तो नमस्कार भाई, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। और आज हम बात करने वाले हैं कि Instagram आईडी डीएक्टिवेट या डिलीट कैसे करें। सिंपली डीएक्टिवेट का मतलब होता है कि कुछ दिनों के लिए हम अपना आईडी बंद करना चाहते हैं, उसके बाद अगर हम अपना पासवर्ड और ईमेल देके अपना आईडी खोलना चाहते हैं तो हम सिंपली खोल सकते हैं। और permanently डिलीट का मतलब होता है कि हम अपना आईडी बंद करना चाहते हैं, उसके बाद अगर हम अपना आईडी अगर आईडी और पासवर्ड दें तो वो मेरा आईडी खुले ना। तो यही होता है डीएक्टिवेट और permanently डिलीट। तो सिंपली हम इसको कर सकते हैं। और हमको पता है कि आप अभी तक बहुत वीडियो देख लिए होंगे यूट्यूब पे, पर अभी तक आपको समझ में नहीं आया होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। और हमको लगता है कि आप अपना आईडी सिंपली डीएक्टिवेट या permanently डिलीट कर सकते हैं। तो यही है कि आप पूरा वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और चलिए हम अपना स्क्रीन पे चलते हैं। यहाँ पे सिंपली मैं अपना मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुका हूँ। यहाँ से सिंपली आप अपना Instagram ओपन कर लेंगे और जिस आईडी को आपको डीएक्टिवेट करना है सिंपली उसको ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे हम अपना प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ ऊपर में थ्री लाइंस दिया गया है, हम उस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है, हम उस पर क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ अकाउंट सेंटर दिया गया है, इस पर हम पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। और इस पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे मिल जाता है पर्सनल डिटेल्स। फिर से हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें नीचे में सबसे नीचे लिखा मिलता है अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल। हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर नीचे दिया गया है डीएक्टिवेशन और डिलीशन, हम सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें अपना आईडी दिया गया है, जिस आईडी को हमें डीएक्टिवेट या permanently डिलीट करना है। तो इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिया गया है, या हमें डीएक्टिवेट करना है या permanently डिलीट करना है। तो जो हमको करना होगा सिंपली यहाँ से हम कर सकते हैं। मान लीजिए हमें अभी अकाउंट को हमें डीएक्टिवेट करना है, तो सिंपली हम डीएक्टिवेट पे दिए रहेंगे और हम इसे कंटिन्यू कर देंगे। इस पे कंटिन्यू करने के बाद आपको उसका पासवर्ड मांगेगा, सिंपली आप उसका पासवर्ड दे दीजिएगा। मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड दे दिया हूँ और इसे यहाँ से हम कंटिन्यू कर देंगे। Insta आईडी को क्यों डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप इसमें से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे लिखेंगे जस्ट नीड ए ब्रेक, हम छोटा सा एक वैसे ही ब्रेक लेना चाहते हैं और यहाँ पे हमें कंटिन्यू कर देंगे। इसको कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे लिखा गया है डीएक्टिवेट अकाउंट, यहाँ पे हमें सिंपली डीएक्टिवेट अकाउंट कर देना है और यहाँ से आपका अकाउंट यहाँ डीएक्टिवेट हो चुका है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।